हेलो फ्रेंड्स, आज हम division का एक बहुत ही अमेजिंग ट्रिक सीखने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं कैसे करते हैं। फ्रेंड्स हमने एक division ले लिया है 3241 डिवाइडेड बाय 5। तो हमें क्या करना है, 5 से division तो बिल्कुल नहीं करना है। हमें क्या करना है, ये जो हमारा डिविडेंड है 3241 इसको 2 से मल्टीप्लाई कर देना है, मतलब इसका डबल नंबर लिख देना है। 2 से मल्टीप्लाई करके क्या मिलेगा फ्रेंड्स, 1 टू ज़ा टू, फोर टू ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर, थ्री टू ज़ा सिक्स। ये आ गया हमारा 6482। और 5 जो फ्रेंड्स है सिंगल डिजिट नंबर, इसलिए हमें क्या करना है, लास्ट में से एक नंबर को छोड़ के हमें पॉइंट लगा देना है। सो हमारा ये आंसर आ गया 648.2। आसान है ना फ्रेंड्स? यस, बहुत आसान है। तो चलिए देखते हैं 25 से कैसे division करते हैं। division हमें बिल्कुल नहीं करना है, हमें क्या करना है, हमें डिविडेंड को 4 से मल्टीप्लाई कर देना है। सो क्या करते हैं फ्रेंड्स, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन का 6 हमने लिख दिया, 1 कैरी ओवर में आ गया। फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी प्लस वन ट्वेंटी वन का 1 हमने लिख दिया, 2 कैरी ओवर में आ गया। थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व प्लस टू फोर्टीन, फोर्टीन का 4 हमने लिख दिया और 1 कैरी ओवर में आ गया। और four into two eight, eight plus one nine, तो ये हमारा आ गया 9416। और फ्रेंड्स 25 जो है ये एक डबल डिजिट नंबर है, इसलिए हमें क्या करना है, लास्ट में से 2 नंबर को छोड़ के हमें पॉइंट लगा देना है। सो ये आ गया हमारा आंसर 9416। सो फ्रेंड्स देखते हैं 50 से कैसे डिवाइड करते हैं। division तो बिल्कुल नहीं करना है, हमें क्या करना है, जो हमने 5 से किया था 6213 जो डिविडेंड हम, है हमारा, उसको हमें 2 से मल्टीप्लाई कर देना है। सो थ्री टू ज़ा सिक्स, फोर टू फोर टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू और सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व हमने लिख दिया। और क्या करना है फ्रेंड्स, 50 है डबल डिजिट नंबर, इसलिए हमें लास्ट में से 2 नंबर को छोड़ के पॉइंट लगा देना है। सो फ्रेंड्स ये आ गया हमारा आंसर 122.46। सो फ्रेंड्स बताइए ये ट्रिक्स अमेजिंग है ना? यस, आप कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइए, आप ये ट्रिक्स बिल्कुल अप्लाई करिए। Thank you friends.